जोहार साथियों, इस वीडियो में फिर से हम लोग अठारह के क्रांति के क्वेश्चंस को देखने वाले हैं, ठीक है? और ये तीन वीडियो के सीरीज़ का ये लास्ट वीडियो है वैसे, ठीक है? और टोटल में साठ क्वेश्चन है, ठीक है? जो पहले से देख रहे हैं उन्हें तो पता है, और जो नए आए इस वीडियो में तो इससे पिछले का दो वीडियो देख लीजिएगा, उधर आपको चालीस क्वेश्चन और मिल जाएँगे वैसे, ठीक है? और इस टॉपिक का मैंने क्लास भी लिया हुआ है तो मेरे अगर प्लेलिस्ट में जाके देखिएगा तो आपको मेरा क्लास भी दिख जाएगा, ठीक है? तो वहाँ मैंने टोटल डिटेल में मतलब डिस्कस किया हुआ है वैसे पूरे चैप्टर को तो वहाँ से देख सकते हैं वैसे, ठीक है? उसके बाद क्वेश्चन को बनाइएगा तो बहुत ही आसान होगा वैसे, पहला चीज़। और दूसरा चीज़ ये है कि इस क्वेश्चन को मैंने काफ़ी मेहनत से बनाया है। अब एक चैप्टर से सोच रहे साठ क्वेश्चन मैंने बनाए हैं, ठीक है? तो साठ क्वेश्चन मतलब टोटल को रट भी याद भी कर लेते हैं ना तो काफ़ी हद तक इस टॉपिक का क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में बन जाएगा वैसे, ठीक है? तो चलिए इस क्वेश्चन को, इसके क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन फोर्टी वन है कि अठारह के विद्रोह के दौरान किसने अपने आप को स्वतंत्र शासक घोषित किया था? ठीक है, एक मिनट। हम्म। रिपीट करते हैं कि अठारह के विद्रोह के दौरान किसने अपने आप को स्वतंत्र शासक घोषित किया था? ठीक है, स्वतंत्र शासक। ऑप्शन है नीलमणि सिंह, चक्रधर सिंह, नीलांबर शाही, पीताम्बर शाही या इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है नीलांबर शाही, पीताम्बर शाही। ठीक है, जब अंग्रेज़ों के विरुद्ध ये लोग विद्रोह का घोषणा करता है तो उसके बाद ये लोग अपने आप को स्वतंत्र शासक भी पलामू का घोषित कर देता है वैसे। ठीक है, तो ये लोग है। वैसे इस अठारह सौ के विद्रोह में दो शासकों ने घोषणा किया था। एक तो अर्जुन सिंह सिंहभूम का राजा घोषित किया था, ठीक है, एक पर्टिकुलर टर्म है सिंहभूम का राजा, ठीक है, तो वो अर्जुन सिंह में चला गया। बाकी जो स्वतंत्र शासक है तो वो नीलांबर शाही, पीताम्बर शाही, ये कहाँ है? तो पलामू में किया था वैसे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्या झारखंड में अठारह के विद्रोह विद्रोह में कौन अपने पिता की मौत का बदला लेने के लिए शामिल हुआ था? रिपीट करते हैं, झारखंड में अठारह के विद्रोह में कौन अपने पिता की मौत का बदला लेने के लिए शामिल हुआ था? ऑप्शन है अर्जुन सिंह, नीलमणि सिंह, नीलांबर शाही, पीताम्बर शाही, या उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही आंसर है नीलांबर शाही, पीताम्बर शाही। इनके पिता को, इनका पिता का मतलब निर्वासन में मौत हो गया था। और जब निर्वासन मतलब क्या है कि देश निकाला टाइप का किया गया था इनको, ठीक है। तो जब निर्वासन में मौत हो गया तो करने वाला कौन होगा? तो ज़ाहिर है कि अंग्रेज़ था। अब अंग्रेज़ था तो अब उसके कारण उनके पिता का मौत हुआ, तो बदला किससे लेगा? अंग्रेज़ों से। तो इसीलिए ये दोनों भाई मिलके अंग्रेज़ों के विरुद्ध विद्रोह को छेड़ता है पलामू के इलाके में, ठीक है। क्वेश्चन फोर्टी थ्री है कि झारखंड में अठारह सौ के विद्रोह के दौरान शाहाबाद के विद्रोहियों ने किनकी सहायता की थी? शाहाबाद के विद्रोहियों ने, ठीक है? तो शाहाबाद के विद्रोहियों ने किनकी सहायता की थी? ऑप्शन है चतरा के विद्रोहियों की, भोक्ता बंधुओं की, रांची के विद्रोहियों की, या इनमें से किसी की भी नहीं। तो सही आंसर है भोक्ता बंधुओं की। और ये भोक्ता बंधु आपका नीलांबर और पीताम्बर शाही हैं पहला, और दूसरा ये लोग पलामू में किए थे वैसे, ठीक है? तो भोक्ता बंधु पलामू में विद्रोह को किए थे, ठीक है? चलिए, और चतरा में इसलिए नहीं होगा कि चतरा वाला तो विश्वनाथ शाही और पांडे गणपत राय वाला है वैसे, और रांची में तो पांडे गणपत राय और वो क्या कहते हैं पांडे ये पांड ये विश्वनाथ शाही और उमराव सिंह और शेख भिखारी वाला है, ठीक है? चलिए आगे। क्वेश्चन फोर्टी फोर है कि अठारह के विद्रोह के दौरान बापू, बाबू हाँ बाबू, बापू नहीं होगा, बाबू अमर सिंह यानी कुंवर सिंह का भाई झारखंड में कहाँ आए थे, ठीक है? तो अठारह के विद्रोह के दौरान बाबू अमर सिंह झारखंड में कहाँ आए थे, ठीक है? तो ये अमर सिंह तो अमर सिंह कौन है? कुंवर सिंह के भाई है जो कि जगदीश बिहार के जगदीशपुर में अठारह के क्रांति को किए थे, ठीक है? तो उनका ये भाई है अमर सिंह तो ये उस विद्रोह के दौरान झारखंड के किस जगह पर तक पहुँचे थे वो, ठीक है? पलामू, गढ़वा, चतरा या हजारीबाग, ठीक है? तो इसका सही आंसर है गढ़वा, ठीक है? लेकिन उस समय का कहिएगा तो पलामू का इलाका ही था वैसे, ठीक है? गढ़वा कोई सेपरेट जगह नहीं था वैसे, ठीक है? लेकिन है कि अब यहाँ पे ऑप्शन में क्या है कि पलामू, वर्तमान पलामू ही लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है? तो वर्तमान पलामू तो नहीं था वैसे, ठीक है? और ये एग्जैक्ट जगह था वो गढ़वा जगह था, ठीक है? तो गढ़वा तक पहुँचे थे आपको बाबू अमर सिंह। क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव नहीं होगा ये, फोर्टी फाइव होना चाहिए ये, ठीक है? चलिए, झारखंड के, झारखंड में अठारह के विद्रोह के, अठारह के विद्रोह के दौरान निम्न में से किसने गुरिल्ला पद्धति से युद्ध किया था, ठीक है? या छापामार पद्धति कहिए, गुरिल्ला छापामार एक ही है वैसे, ठीक है? फिर से रिपीट कर दे रहे हैं। झारखंड में अठारह के विद्रोह के दौरान निम्न में से किसने गुरिल्ला पद्धति से युद्ध किया था, ठीक है? ऑप्शन है अर्जुन सिंह, पलामू के विद्रोही, विश्वनाथ शाही पांडे गणपत राय या ख और ग दोनों, ठीक है? तो इसका सही आंसर है ख और ग दोनों। विश्वनाथ शाही पांडे गणपत राय भी छापामार युद्ध नीति का उपयोग किया था और पलामू का विद्रोही भी छापामार युद्ध नीति या गुरिल्ला पद्धति से युद्ध को किया था, ठीक है? चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन फोर्टी सिक्स है, झारखंड में अठारह के विद्रोह के दौरान किसे पकड़वाने के लिए जागीर तथा इनाम की घोषणा की गई थी? मतलब पकड़वा दो तो जागीर और इनाम दोनों मिलेगा आपको।
ठीक है, ऑप्शन है नीलांबर शाही, पीताम्बर शाही, अर्जुन सिंह, नीलाम, नील, नीलमणि सिंह या विश्वनाथ शाही। इसका सही आंसर है नीलांबर शाही और पीताम्बर शाही। ठीक है, जब ये लोग अपना भोग <clears throat> क्या कहते हैं कि भोक्ता जो इलाका था, भोक्ता बंधु का जो इलाका था, उससे जब बाहर निकल जाता और भागा भागा फिर रहा था और अंग्रेज़ लोग इनको नहीं पकड़ पा रहा था काफ़ी कोशिश के बावजूद, तो तब उनके नाम पे ये जागीर और इनाम का घोषणा किया गया था। क्वेश्चन फोर्टी सेवन है, अठारह का विद्रोह कहाँ कहाँ मुख्यतः सिपाही विद्रोह था? ठीक है, तो कहाँ कहाँ ये सिपाही विद्रोह था? मतलब इसको दो तरह से देख सकते हैं, कहीं पे ये नागरिक विद्रोह था, कहीं पे ये सिपाही विद्रोह था और कहीं पे ये दोनों था। ठीक है, तो उस टाइप से देखना है इसको। तो इसमें है कि कहाँ कहाँ ये सिपाही, सिर्फ़ सिपाही विद्रोह था। ऑप्शन है संथाल परगना, हजारीबाग, या फिर संथाल परगना, रांची, या फिर हजारीबाग, मानभूम, या फिर इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो इसका सही आंसर है संथाल परगना, हजारीबाग। ठीक है, संथाल परगना में माना जाता है कि यहाँ पे भी सैनिक विद्रोह था और हजारीबाग में भी सैनिक विद्रोह था। ये बेसिकली बुक में दिया हुआ है वैसे, ठीक है। पर्सनली मुझे पर्सनली उतना सही नहीं लगता है ये हजारीबाग वाला, और इसलिए नहीं लगता है क्योंकि हजारीबाग में आपका संथालों ने विद्रोह किया था, ठीक है, भुइयाँ ने विद्रोह किया था, टिकैत ने विद्रोह किया था, चुआड़ ने विद्रोह किया था और कुर्मियों ने भी विद्रोह किया था। जब इतना सारा लोग विद्रोह किया था तो क्या इसे नागरिक विद्रोह नहीं कहेंगे? कहेंगे ही ऑब्वियसली, ठीक है। उसके बावजूद चूँकि बुक में लाइन यही दिया हुआ है कि संथाल परगना और हजारीबाग में संथाल ये मतलब सैनिक विद्रोह था, तो इसीलिए उसके हिसाब से हम क्वेश्चन बनाया है वैसे, ठीक है। बाकी एग्ज़ाम में जैसा होएगा तो उसके ऑप्शन के हिसाब से आप देख लीजिएगा वैसे, ठीक है। और बाकी रांची में तो कुछ जमींदार लोग संथाल परगना में तो चलिए बता दिए वैसे, मतलब कुछ थोड़ा बहुत एक, एक दो जगह संथाल लोग किया था, बाकी मेनली ये आपका सिपाही विद्रोह था, ठीक है। बाकी रांची में तो उमराव सिंह है, फिर आपका शेख भिखारी है, फिर आपका विश्वनाथ शाही है, पांडे गणपत है, और काफ़ी सारे जमींदार लोग थे, उनके सपोर्टर लोग भी थे जो साथ दिए थे, इसीलिए उनको गिन लिया जाता है। मानभूम में तो मानभूम में संथाल लोग काफ़ी मतलब जयपुर के इलाका में काफ़ी विद्रोह किए थे, तो उसको नागरिक विद्रोह में ले लिया जाता है, बाकी तो ये नहीं होना है। क्वेश्चन फोर्टी एट है कि झारखंड में अठारह का विद्रोह कहाँ कहाँ जन विद्रोह का रूप धारण किया था? तो जन विद्रोह का रूप कहाँ कहाँ धारण किया था? ये अठारह का विद्रोह, ठीक है। ऑप्शन है रांची, मानभूम, पलामू। सेकंड है हजारीबाग, संथाल परगना, ये कॉमा नहीं होगा वैसे, ठीक है, संथाल परगना, हजारीबाग, संथाल परगना, तो ये रिपीट हो गया क्वेश्चन वैसे, ठीक है, सेम ऑप्शन आ गया, चलो कोई नहीं, ये ऐसा आंसर नहीं है वैसे, और चलिए ठीक है, तो इसका सही आंसर है, या अभी यहाँ संथाल परगना की जगह पलामू भी कर सकते हैं।
ये पलामू, ठीक है। तो भी नहीं, क्योंकि हजारीबाग नहीं है तो ज़ाहिर कि ये नहीं होगा। सही आंसर है रांची, मानभूम और पलामू। इसका सही आंसर है जहाँ पे जन विद्रोह हुआ था अठारह के दौरान झारखंड के क्षेत्र में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 49 है, इसमें है कि झारखंड में अठारह का के विद्रोह के दौरान कहाँ विद्रोह सबसे उग्र था? सबसे उग्र कहाँ पर हुआ था? झारखंड में उग्रता कहाँ प्रदर्शित किया गया था आंदोलनकारियों के द्वारा, ठीक है। ऑप्शन है रांची, सिंहभूम, हजारीबाग या मानभूम। तो ये सही आंसर है इसका सिंहभूम, ठीक है। तो इसको ऐसे भी देख सकते हैं कि दूसरे जगह कौन थे, या तो सैनिक थे या फिर नागरिक थे, या फिर सैनिक थे या जमींदार थे, ठीक है, या ठाकुर लोग कर लीजिए वैसे, ठीक है। तो यहाँ सिंहभूम में कौन है? सैनिक प्लस राजा। तो राजा का जब एक अच्छा वाला नेतृत्व मिल जाता है तो ज़ाहिर है कि ज़्यादा उग्र हुआ था वहाँ पे वैसे, ठीक है। एक लॉजिक, जनरल लॉजिक है वैसे ये, ठीक है। क्वेश्चन फिफ्टी है कि झारखंड में अठारह के विद्रोह के बाद किसकी संपत्ति जब्त की गई थी, ठीक है। रिपीट करते हैं, झारखंड में अठारह के विद्रोह के बाद किसकी संपत्ति जब्त की गई थी, ठीक है। तो किसका संपत्ति जब्त किया गया था? अगर आप विद्रोह किए हैं तो आप सरकार के विरुद्ध में गलत काम किए हैं तो इसके लिए आपका संपत्ति को जब्त कर लिया जाएगा। फांसी उसी जो चढ़ाएगा अलग बात है वैसे, ठीक है, लेकिन अगर संपत्ति को भी जब्त कर लेंगे ताकि आगे अगर कोई विद्रोह करेगा तो डरा हुआ रहेगा कि उसको मौत का सजा भी मिल सकता है और संपत्ति भी ले लिया जाएगा, और संपत्ति ले लिया जाता है तो परिवार को दिक्कत होता है, उसको दुख भोगना पड़ता है, ठीक है। तो अगर विद्रोह कीजिएगा तो आपको तो सजा होगा ही, आपको परिवार को भी दुख भोगना पड़ेगा। इस तरह से अंग्रेज लोग डरा रहा था इस ये करके, ठीक है। तो देखते हैं अब किसका किसका संपत्ति को ले लिया गया था। ऑप्शन है राजा अर्जुन सिंह, फिर विश्वनाथ शाही, पांडे गणपत राय और उमराव सिंह, नीलांबर पीताम्बर या उपरोक्त में से सभी। तो इसका सही आंसर है उपरोक्त में से सभी। तो ये लोग जितना आंदोलनकारी था सभी का संपत्ति को लूट लिया गया था, मतलब अंग्रेज छीन लिया था ये लोग के परिवार से, ठीक है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन 51 कि झारखंड में अठारह के विद्रोह के बाद किसको पुरस्कृत किया गया था, किसको पुरस्कार दिया गया था? अब पुरस्कार क्यों देगा? क्योंकि आप अंग्रेजों का साथ दिए हैं, अब साथ दीजिएगा तो ज़ाहिर है कि वो आपको इनाम तो देगा ही देगा, क्योंकि आप उसकी मुसीबत में साथ दे रहे हैं उसको, ठीक है। तो ऑप्शंस देखते हैं, विश्वनाथ दुबे, सेकंड है महिप नारायण शाही या ऑब्लिक महेश नारायण शाही, कहीं महिप मिलता है कहीं महेश मिलता है वैसे, ठीक है। और तीसरा ऑप्शन है देव का राजा या पिठौरिया का प्रज्ञेत। पिठौरिया कहाँ है? तो रांची में है। देव कहाँ है? तो देव का इसके लिए दो जगह मिलता है वैसे, एक तो पलामू या गढ़वा के इलाके के आसपास में देव मिलता है वैसे, और दूसरा एक बिहार के इलाका में मिलता है वैसे देव, औरंगाबाद शायद उस जिला में भी आपको देव मैप में दिखाई देगा वैसे, ठीक है। तो कौन था, कौन वाला देव है वो एग्जैक्टली पता नहीं चल पाता है वैसे, ठीक है। अब बाकी उसके लिए बहुत रिसर्च करना पड़ेगा तो उतना करने का तो मतलब नहीं बनता है वैसे, ठीक है। या फिर उपरोक्त सभी, ठीक है तो इसका सही आंसर है उपरोक्त सभी। ये सभी लोग अंग्रेज़ों का मदद किया था और सभी को पुरस्कार दिया गया था। विश्वनाथ दुबे और महेश नारायण शाही, ये लोग क्या किया था कि विश्वनाथ शाही या विश्वनाथ शाहदेव और पांडे गणपत राय को गिरफ़्तार करवाने में मदद किया था। और देव का राजा का नहीं पता, लेकिन जब लास्ट में दिया हुआ है तो वो है। और पिठौरिया का प्रज्ञेत आपका जो हजारीबाग का सैनिक आ रहा था और वो लोग पतरातू वैली को पार करके आता तो वहीं पे वो रुक रुक मतलब वो मतलब अपना सपोर्टर लोग के साथ इंतज़ार कर रहा था कि जैसे ही हजारीबाग का सैनिक आएगा तो यहाँ पे वो लोग को अटैक करेंगे, ठीक है? तो ये साथ दिया था पिठौरिया वाला और देव वाला उतना क्लियर नहीं है। या फिर जो पलामू में विद्रोह हो रहा था, उस समय देव वाला साथ दिया देव का राजा साथ दिया होगा वैसे, वहाँ अंग्रेज़ों का, ठीक है? तो इसीलिए इसका नाम आता है। क्वेश्चन 52 है कि झारखंड में अठारह के विद्रोह के उपरांत किन जनजातियों को सेना में भर्ती किया जाने लगा? तो किन जनजातियों का सेना में भर्ती किया जाना लगा? मतलब पहले भर्ती नहीं हो रहा था, अब से ये लोग भर्ती होना शुरू हो जा रहा है मतलब संतावन के समय या उससे बाद से, ठीक है? तो चलिए ऑप्शन देखते हैं। कोल या संथाल, भूमिज, पहाड़िया या सबर। तो सही सही आंसर है कोल या संथाल। संथाल तो कॉमन लिख रहा है और कोल में आप इसको मुंडा को भी रख सकते हैं वैसे, ठीक है? तो मुंडा या संथाल लोग को आपको सेना में भर्ती किया जाना शुरू हो जाता है वैसे, ठीक है? क्योंकि ये लोग क्या कहते हैं कि एक लड़ाकू जाति के रूप में इस आंदोलन में उभर के आया था, ठीक है? और जो तो अंग्रेज़ों का सैनिक था उसमें कुछ हद तक संथाल लोग तो शामिल था ही वैसे, कि जैसे संथाल परगना के इलाका में जो संथाल लोग विद्रोह किया तो संथालों का ही सेना खड़ा कर दिया गया और यही संथाल का सेना संथाल लोग को दबाया था। तो कुछ हद तक साथ भी दिया और अपना अंग्रेज़ों के समझ विद्रोह मतलब एक वीरता भी दिखा रहा है तो ये लोग को लेने लगा ये लोग। फिर एक क्वेश्चन 53 है कि अठारह के विद्रोह के बाद रामगढ़ बटालियन में किनको भर्ती किया जाने लगा, ठीक है? तो रामगढ़ बटालियन में किनका भर्ती किया जाने लगा, ठीक है? इधर क्या है? तो सेना में, सिर्फ़ ये सेना में भर्ती किया जाने लगा, यहाँ पे ये वर्ड है, ठीक है? यहाँ क्या वर्ड है? तो रामगढ़ बटालियन में भर्ती किया जाने लगा, ठीक है? तो इससे पहले बेसिकली होता था, जो बिहार का सेना सेना था, उसमें बाहर के आदमियों को भर्ती नहीं किया जाता था। अठारह के क्रांति के बाद जब देखा गया कि यहाँ कुछ जाति लोग या कुछ लोग मतलब अंग्रेज़ों का साथ दे रहा है, और जब दे रहा है तो मतलब पूरे जाति विशेष को मत कर लीजिए, कुछ कुछ लोग उसमें से साथ दे रहा था और वीरता दिखाया था वैसे, तो वो लोग को ये लोग सेना में लेना शुरू कर देता है, ठीक है। तो ये आपका सिख लोग, एक आपका गोरखा लोग, एक दुसाध लोग, या उपरोक्त में से सभी, ठीक है। ठीक है, सही आंसर उपरोक्त में से सभी, ये तीनों का रामगढ़ बटालियन में ये लोग भर्ती करना शुरू कर देता है वैसे।
ठीक है तो सिख लोग मतलब मतलब झारखंड के इलाका में तो देखते ही हैं कि किस तरह से अंग्रेज़ों का साथ दिया था यहाँ पे। सिख बटालियन गई है या सेना लोग कह लीजिए वैसे, ठीक है। ऊपर से गोरखा लोग तो गोरखा लोग को देखिए तो कुछ बिहार के इलाका में साथ दिया होगा, कुछ दूसरे इलाका में साथ दिया होगा ये लोग का तो इसीलिए मैं भी इनका नाम ले लिया गया है। और दूसरा लोग तो मोस्ट प्रोबेबली बिहार के इलाका में मैं भी ये लोग को साथ दिया था आंदोलन को दबाने में तो ये लोग को अपने सेना में लेना शुरू कर दिए। क्वेश्चन फिफ्टी फोर है कि कहाँ के विद्रोहियों ने अठारह के विद्रोह के दौरान एक किले पर कब्जा कर लिया था, एक किला पर ही ये लोग कब्जा कर लिया था, कौन? तो विद्रोही लोग, ठीक है। तो ऑप्शन है तो पलामू, हजारीबाग, मानभूम या सिंहभूम। तो इसका सही आंसर है पलामू। पलामू का किला को विद्रोही लोग अपने कब्जा में ले लिया था, ठीक है। ये फैक्चुअल है तो इसमें कुछ एक्सप्लेनेशन क्या होगा। क्वेश्चन 55 है कि अठारह के विद्रोह के दौरान पूरे छोटा नागपुर पर कौन सा कानून लागू किया गया था? पूरे छोटा नागपुर पर है ये, ठीक है। कौन सा कानून लागू किया गया था? ऑप्शन है द्वैध शासन व्यवस्था, मार्शल लॉ, सहायक संधि या इजरा व्यवस्था, ठीक है। तो ये सब अंग्रेज़ों के समय में ही सब लगना शुरू हुआ था चारों, ठीक है। कहीं कोई व्यवस्था है, कोई संधि है या कहीं कुछ है, ठीक है। तो इसमें से जो व्यवस्था लागू हुआ था तो वो था आपका मार्शल लॉ। पूरे छोटा नागपुर में इस विद्रोह को शांत करने के लिए जो रांची के कमिश्नर थे डाल्टन, वो मार्शल लॉ को लगा दिए थे वैसे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन 56 को देखते हैं। अठारह के विद्रोह के दौरान झारखंड में किस शासक को बल प्रयोग की धमकी देकर नेतृत्व स्वीकार करने पर बाध्य किया गया था? मतलब किसको बल प्रयोग, मतलब अगर तुम ने, ने, हमारा नेता नहीं बनेगा तो तुम्हारे अगेंस्ट में लोग बल प्रयोग करेंगे, ठीक है। तो किसको स्वीकार करने के लिए बाध्य किया गया था? ऑप्शन है बहादुर शाह ज़फ़र, विश्वनाथ शाही, नीलमणि सिंह या चक्रधर सिंह, ठीक है। तो भारत के परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो बहादुर शाह पहले को उनको क्या कहते हैं, थोड़ा बहुत वो नानुकुर कर रहे थे या आनाकानी कर रहे थे, तो उनको नेता बनने के लिए मजबूर किया गया था। और बाकी यहाँ पे भी वही थे कि ये विश्वनाथ शाही शुरू में आनाकानी कर रहे थे, लेकिन बाद में जब मैदान में कूद पड़ते हैं तो जम के लड़ाई भी करते हैं और लास्ट इनको फांसी तक हो जाता है इसके चक्कर में, ठीक है। चलिए क्वेश्चन 57 है कि नीलांबर तथा पीताम्बर को कहाँ फांसी दिया गया था? रिपीट करते हैं, नीलांबर तथा पीताम्बर को कहाँ फांसी दिया गया था? ऑप्शन है फसिहारी पोखरा, टुंगरी फांसी, शहीद चौक या लेस्लीगंज। तो इसका सही आंसर है लेस्लीगंज में दिया गया था। फसियारी पोखरा में आपका जो चतरा का विद्रोही सैनिक लोग था मतलब चतरा में जो विद्रोही सैनिक पकड़ा गया था, वो लोग को फांसी दिया गया था। टुंगरी फांसी में तो उमराव सिंह और शेख भिखारी को फांसी दिया गया था और सही चौक में तो सिंहभूम का जो आपका सैनिक लोग था, वो लोग को विद्रोही सैनिक था, सिंहभूम का विद्रोही सैनिक, वो लोग को फांसी दिया गया था। और लेस्लीगंज में तो नीलांबर पीताम्बर को फांसी दिया गया था। ठीक है, याद कीजिएगा, ये काफी इंपॉर्टेंट सा चीज है वैसे, और एक ही जगह पे इसलिए भी दे दिए हैं चाहे तुलनात्मक रूप से आपको पता रहेगा ये कौन कौन कहाँ पे किसको दिया गया था, मतलब किस किस को कहाँ पर फांसी दिया गया था। क्वेश्चन 58 है कि चतरा में अठारह के विद्रोह के दौरान किन्हें युद्ध के मैदान में पकड़कर एक दिन के बाद फांसी दे दी गई थी। एक दिन के बाद ही ये लोग को फांसी दे दिया गया था। कहाँ से? तो युद्ध के मैदान में ही पकड़ के ये लोग को फांसी दे दिया गया था। ऑप्शन है जयमंगल पांडे, नादिर अली खां, विश्वनाथ शाही, पांडे गणपत राय, माधव सिंह या उमराव सिंह, शेख भिखारी। ठीक है, तो इसका सही आंसर है जयमंगल पांडे और नादिर अली खां। ठीक है, तो ये लोग चतरा का युद्ध में नेतृत्व दिया था वैसे। ठीक है, और ये लोग को जैसे युद्ध में पकड़ लिया जाता तो उसको दूसरे दिन ही फांसी दे दिया जाता था, दिया था इसमें। ठीक है, तो इसीलिए ये क्वेश्चन है। क्वेश्चन 59 है कि झारखंड में अठारह के विद्रोह के दौरान किस किस को फांसी की सजा दी गई थी। रिपीट करते हैं, झारखंड में अठारह के विद्रोह के दौरान किस किस को फांसी की सजा दी गई थी। ऑप्शन है, ठीक है, ज्यादा ऑप्शन दे दिए हैं, जानबूझ के दिए हैं वैसे, ठीक है, तो अभी बताते हैं कि ऑप्शन है नादिर अली, जयमंगल पांडे, ठीक है, विश्वनाथ शाही, पांडे गणपत राय, उमराव सिंह, शेख भिखारी या नीलांबर पीताम्बर या उपरोक्त सभी। ठीक है, सही आंसर है उपरोक्त सभी। ठीक है, क्योंकि इसको एक जगह मिस्टेक दे दिए हैं कि याद करना सुविधाजनक हो जाएगा, वैसे एक ही जगह याद रहेगा, अलग अलग जगह रहेगा तो याद करने में दिक्कत होगा। अब एक ही जगह रहेगा, एक ही क्वेश्चन में है तो याद करना बहुत आसान है फिर यहाँ से कि चलो ये लोग को फांसी दिया गया था अठारह सत्तावन के विद्रोह के दौरान। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं या फिर लास्ट क्वेश्चन देखते हैं ये। ठीक है, ये अठारह सौ सत्तावन का लास्ट क्वेश्चन है। ठीक है, ये तीन सीरीज, तीसरा सीरीज, ये तीन वीडियो बना है इसमें, इसका ये लास्ट वीडियो है। चलिए देखते हैं कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान जलाया गया राजहरा कोयला खान किस जिले में स्थित था। ठीक है, तो इस विद्रोह के दौरान एक कोयला खान को जलाया था, ठीक है, और ये राजहरा में था। राजहरा कोयला खान किस जिले में स्थित था? ठीक है, किस जिला में था ये? ठीक है, तो मानभूम, सिंहभूम, पलामू या हजारीबाग। ठीक है, तो ये सही आंसर है, पलामू इसका सही आंसर है। ठीक है, पलामू में ही आपका जो हम्म, जो बिहार का जो विद्रोही लोग आया हुआ था यहाँ पे, ठीक है तो विद्रोही लोग आया हुआ था वो लोग और कुछ यहाँ का जो जो आपका विद्रोही लोग था पलामू का, वो लोग मिलके आपका ये राजहरा कोयला खान को यहाँ पे जाके लोग थोड़ा बहुत लूटता है और उस खान को लोग जला भी देता है वैसे, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे एक दरोगा पे लोग अटैक किया था, एक थाना पे अटैक करके दरोगा को लोग माना था, जो करना था वैसे, ठीक है तो वो दरोगा भाग के चला गया था उस खान में। अब जब खान में जाके वो छुपा हुआ था तो इसलिए उस एक्शन को लिया गया था वैसे, ठीक है। और ये इसे एक चीज और बता देते हैं कि राजहरा कोयला खान आपका बंगाल कोल कंपनी के अंतर्गत आता था, ठीक है। अब लग रहा कि ये झारखंड के इलाका में तो बंगाल कोल कंपनी कैसे, ठीक है। तो उस समय के मतलब इस इलाका को याद कीजिए तो ये झारखंड के इलाका पहले बंगाल प्रेसिडेंसी में आता था, ठीक है। तो बंगाल प्रेसिडेंसी में आएगा तो जाहिर है कि कोयला कंपनी का नाम अगर बंगाल कोल कंपनी तो हो सकता है वैसे, ठीक है। तो इतना ही था इस वीडियो में, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.